Hello friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप आपका नया फ़ोन चार्ज कर सकते हो। lockdown में नया फ़ोन जब ऑर्डर करते हो तो उसे कैसे चार्ज करना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप। जब आपको फ़ोन फैक्ट्री से मिलता है, मोस्ट प्रॉब्ली वो कंपनी वाले उसे चार्ज करके भेजते हैं, लेकिन जब lockdown में आप फ़ोन ऑर्डर करते हो, सबसे पहले आप फ़ोन अपना हाथ सैनिटाइज़ करो, फिर उसके बाद अपना फ़ोन चालू करो, सेटअप कर। एक बार आपका फ़ोन सेटअप हो जाए, जैसे आपने बैटरी कनेक्ट कर दी, आप देख रहे हो मेरी स्क्रीन, मैंने बैटरी कनेक्ट कर दी। बैटरी लगाने के बाद आपको इंश्योर करना है कि आपका जो फ़ोन है अगर वो 100% चार्ज पर रहेगा, उसे ड्रेन करके टेन परसेंट के नीचे ला दो। आ, एक बार वो टेन परसेंट के नीचे आ जाएगा तो उसे एटी परसेंट तक चार्ज करो। आपको मैं ये डायग्राम में आप देख सकते हो कि कैसे फ़ोन चार्जिंग करना चाहिए, ठीक है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि जब हमको फ़ोन मिलता है क्या उसे आठ घंटे चार्ज करना चाहिए। प्लीज़ ऐसा मत करना। आपको इंश्योर करना है कि आप फ़ोन का बैटरी एटलीस्ट उसे ड्रेन करें। ये रिकमेंडेड है, इससे आपका Battery लाइफ इंक्रीज़ होगा। दूसरा, दूसरी सो, उसके बाद जैसे आपने आपका फ़ोन फुल चार्ज हो गया एटी परसेंट एंड अबव, दस थिंग, दस चीज़ें जो आप कर सकते हो जब आप अपना नया फ़ोन स्टार्ट करते हो, स्पेशली एंड्रॉयड डिवाइस। आपको सबसे पहले सारे सिस्टम अपडेट करना है। आ, उसके बाद जो भी डिवाइस सर्च ऑप्शन है उसे इनेबल कर देना है ताकि आप आपका वाईफाई यूज़ कर पाओ। स्क्रीन लॉक सेटिंग आप उसे सेट कर दो सही से। एक बार स्क्रीन लॉक सेटिंग सेट हो जाएगा तो आपका प्राइवेसी कोई इंक्रोच नहीं कर पाएगा। आप अपना स्केड्यूल बना सकते हो, गूगल सेटिंग का गूगल असिस्टेंट इनेबल कर सकते हो ताकि आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो। आप मेरी स्क्रीन देख रहे हो, मेरी स्क्रीन पर मैंने इमेजेस डाली है। स्पेशली आपने एक एक्सटेंशन बोर्ड देख रहे हो, उस पर कितने डिवाइसेस कनेक्टेड है। सो ये रिकमेंडेड है कि आप ये सब चीज़ करो। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन 10 परसेंट तक ड्रेन हो जाएगा। फिर उसको तीन साइकिल में तीन बार हर दिन कोशिश करना 80 परसेंट तक चार्ज होने के बाद उसे चार्जिंग से निकाल दो ताकि आप आपका फ़ोन लॉन्ग ड्यूरेशन के यूज़ कर पाए। सो, मैं आपको फ़ोन का एंड्रॉयड फॉर एग्जांपल जब आपने ये सब सारी चीज़ें कर दी है तो फ़ोन बैटरी चार्ज कैसे देखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। सो बैटरी इंफॉर्मेशन कैसे चेक करना है, आप देख रहे हो मेरे इधर दिखा रहा है Battery 26 परसेंट। सो वो इन्फॉर्मेशन मैं कैसे चेक कर सकता हूँ? अगर आपको उसका ब्रेकडाउन चाहिए तो आप इसके अंदर आ सकते हैं, फ़ोन सेटिंग के अंदर आपको बैटरी पे जाना है। वो बैटरी आ, आप देख रहे हो कि मेरा फ़ोन का फुल चार्ज था, सत्रह घंटे हो गए।
सारा स्पेसिफिकेशन यहाँ बताया है और इसमें मुझे ऑप्शन दिया है कि मैं क्या सेलेक्ट कर सकता हूँ। मैं आपको कुछ टिप्स बताता हूँ जिससे आप आपके एंड्रॉयड फ़ोन की बैटरी ज़्यादा देर तक यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले आपको ब्राइटनेस कम करनी है आपकी फ़ोन की। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, जब आपका फ़ोन आप यूज़ नहीं कर रहे हो, आपको कॉल नहीं आएगा या आप ट्रैवल कर रहे हो, फॉर एग्ज़ाम्पल फ़्लाइट हो या ट्रेन ट्रैवलिंग जहाँ नेटवर्क की बहुत दिक्कत होती है, तो आप आपका फ़ोन एयरप्लेन में मोड पे डाल दीजिए ताकि मोबाइल डेटा ट्रांसमिशन ना हो और आपका बैटरी ज़्यादा ड्रेन ना हो। तीसरा तरीका है, आपको जब भी ऑप्शन मिले फ़ोन का मोबाइल डेटा ऑफ़ रखो, स्पेशली फोर जी फ़ोन का। जितना हो सके वाईफाई यूज़ करो, क्योंकि वाईफाई का ट्रांसमिशन ज़्यादा लोड नहीं डालता है बैटरी पे। मोबाइल डेटा बहुत सारा डेटा कंज्यूम करता है। आप चाहिए तो आप एक बार देख लेना, पबजी खेलते समय आपने मोबाइल डेटा पे पबजी खेल रहे हो और उसके बाद भी आपका फ़ोन कितनी जल्दी वो हो रहा है, ड्रेन हो रहा है, और वाईफाई पे वो ज़्यादा समय लगता है। फॉर एग्जांपल अगर मोबाइल डेटा आधा घंटा लेता है तो वाईफाई उसे एक डेढ़ घंटा यूज़ कर सकते हो। अगर आप देख रहे हो मेरा स्क्रीन सेवर एक फ़ोटो है, आप जितना हो सके एक graphical background picture background background saver डालने से बचिए, क्योंकि वो आपका बहुत सारा बैटरी यूटिलाइज करता है बैकग्राउंड में। आ, आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है आपका सेटिंग आपको पता रहना चाहिए आपके फ़ोन के बारे में, क्या क्या सॉफ्टवेयर आपका बैटरी यूज़ कर रहा है, वो सारा इन्फॉर्मेशन आपके बैटरी में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि पावर यूसेज कितना हुआ, आ, कौन सा डिवाइस कितना पावर यूज़ कर रहा है। आप देख रहे हो मेरे फ़ोन पे TikTok, इंस्टाग्राम सबसे ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। सो, इस तरह दोस्तों आ, हम अभी जैसे मैं वीडियो बना रहा, मुझे कॉल आ गया, अब मुझे वापस मेरा फ़ोन एयरप्लेन मोड में डालना पड़ेगा। ये बहुत बेसिक टिप्स है जहां आप यूज़ कर सकते हो आपका फ़ोन का लाइफ बढ़ाने, आपका बैटरी सेव करने के लिए। आ, ये सब इन्फॉर्म ये सब जो टिप्स मैंने बताई है ये सब मैंने अपने फ़ोन पर यूज़ की है, उस बेसिस पे मैं बता रहा हूँ। आपको जैसे पता है lockdown है, बारिश का सीज़न है, हमें बहुत बहुत सारा टाइम ऐसा होगा जब बैटरी हम चार्ज नहीं कर पाएंगे। तो अभी मैं उसका ऑल्टरनेटिव भी बता देता हूँ। अगर आप फ़ोन चार्जिंग इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा नहीं कर सकते तो आपके पास ऑप्शन क्या है? ऑप्शन तो बहुत सिंपल है, आप यूएसबी केबल यूज़ कर सकते हो, लैपटॉप पे आपका डिवाइस कनेक्ट कर सकते हो। आप लैपटॉप फॉर एग्जांपल ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ चार्जर है। अब हर चार्जर आता है केबल के साथ, वो केबल आप डायरेक्टली अपने लैपटॉप में प्लग कर सकते हो इस तरह।
दूसरा है पावर बैंक यूज़ करने का, आप पावर बैंक से यूज़ कर सकते हो। और एक एक और चीज़ मैं बता सकता हूँ उसके लिए, लेकिन मैं नया वीडियो बनाऊँगा। कुछ कुछ फ्रूट्स ऐसे हैं जिससे आप आपका मोबाइल चार्ज कर सकते हो। सो, वो अगले वीडियो में मैं बताऊंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching, bye.